तो ज्यादा चर्चा के लिए रोहताश हुड़ा हमारे से फोन लाइन पर जोड़ चुके हैं बहुत-बहुत स्वागत है सर आपका खबर अभी तक में दन्यवाद मेडम दन्यवाद तो सुना आपने जिस तरीके से बाचीत का एक जरिया बाचीत करके रास्ता निकालने की कोशिश की गई है और सरकार कह रही है कि जातों की जो मांगे है उन्हें पूरा किया जाएगा आपकी पहली प्रतिक्रिया तब क्या लगता है जो रेली होने वाली है अमिजशाह की जिसे लेकर लगातार विरोध के जो स्वर है वो गूजते दिखाई दे रहे थे और अब विरोध नहीं किया जाएगा क्योंकि कई मांगों पर अब मोहर लग चुकी है कि मांगे जो है वो सरकार मानेगी देखिए सरकार से बहुत ज़्यादा नाराज गी थी जाएगा को कि बिल लगाता दो साल का वक्त सरकार के पास था और काफी टेकनिकल और कानुम से शुड़ कि रहे ले चुकी थी सरकार के इस वाप सी के उपर लेकिन सरकार इसमें कुछ डिला रवही अपनाए हुए थी कु वक्ति बिल्ड़तों है यह जो हमारी लड़ाई थी दो जाम जुए उसमें चैक्टिस बिलादरी के लोगों प्रकेश दश दर्ज हुए थैं वर शवीं रवही तो हमने चैक्टिस बुलर के लोगों के लाड़ाये हैं, फिसमें सबी रहत मिलेगी जो शरकार कदम उठाने सब्सक्राइब करते हैं और उमीद भी करते हैं कि इसमें रहते सब इसको लागू करेगी चलिए आप बने रही इसके साथ है जात नेता हावा सिंग हमाइसा फॉन लाइन पर जूट चुके हैं बहुत बहुत स्वागत है सर आपका खबर अभी तक में तो जिस तरीके से मनोहर बड़ा रादमी सद्धिनतर है और ये चल रहा है दो साल छे ये बात पहले भी एक साल पहले मानी की थी हमारे सावानेबी 2726 को सीम्ने चर्ण्डिक डिमान था तो ये मानते रहते हैं कौट इनकी कोई बास सुनता नहीं है कौट को क्या बोल रह रहा है पता नहीं है जै उस प्य法ण करेंगे. बीजरी बात्ते राध में और कुछ नहीं है. गया थे जातों कर दिया गया है. कहा जा रहा है कि आब उनकी और से विरोध नहीं किया जाएगा। हाँ तो वो तो पता था यह इसल ड्राएगा कि यह पाल मलिक का आंदोन करना कोई स्वाल परदा नहीं होता हुए उनकी मामला हो लिया अठंडा अरियाना में और कुछ दिन मों हो जाएगा और उनको यहां से जाना पड़ा गाया एक दिन आपको बता रहे हुए पहले हैं मैं जाता पर इनोंने जाए भी बन्नु और दंगड कहला प्राव यह किसी का नहीं है मैं जानता हूं इस आपनी को बहुत पुराण जानता हूं तो सांग्वान साहब क्या दिखावा किया जा रहा था यह पक्का आंदोल करना कोई स्वाल ही नहीं था अंदोल का इंदो करेगा वह तो करेगा तो पर लोगदल का साना ले करेगा लोगदल जो अठीका पीछे अभी तो यह बड़ा एक वरागती है इसको समयना हम आदमी को ताइम लगेगा जी सांग्वान साहब रोताश जुड़े हुए हैं मलिक गुट से हमार साथ आप क्या कहेंगे देखिए मैं सांग्वान जी की बातों आपको जवाब देना चाहता हूं जी सांग्वान जी के विचारों से एक पुरो अगर ऐसे गर्शित हैं रेक इनके अंदर से खीज की बाउना निकल कर सामने आ रही है इनको इस तरह का वेवार निकना थे बहुत बुजर्ग हैं सम्मानित वक्ति हैं और बाइचारा बने रहा थी अर्याने में इस तरह के बैंने नहीं लेकिन ये मैं आपको बताना चाहता हूं अर्याना में करना लगा रहा है 200.700 के सब्सक्राइब करना थे लोगों पर जबंदा है रहा है अर्याना में 200.500 के सांगवान साब सुन लीजे क्या कहा रहे हैं आप सुन तो लिजी है नहीं पता रहा हूं न वही बाता हुआ आप सुन लेजी हैं वह बता हुआ है नहीं है आप सुन लेजिये शैर बॉख्राइए नहीं पता हुआ है सांग्वान साथ का कहना है कि सीधे तौर पर यह दिखावा है सब आप यह सुनेंगे तब दोसका जवाब दूंगा इंगो एक बार रो किये क्या कह रहे हैं रोता जी देखिए फरवरी 2016 में 205 केस जर्द हुए जी और 205 केस जर्द हुए थे उसमें लबल 24 जार लोग नामद चेश वापिस लिए से सरकार ने जिसमें 20,000 से जार लोगों को राज मिल चुकी सिपह लेई अब चैरजाद 660 लोगों के केस में से भी आट सो कुछ लोगों राज देखिए सरकार और दो लोग 2017 कंदल में सब्सक्राइब 2016 के आट सब्सक्राइब है नहीं को मदनाना भी नहीं सरहा है कि है हमारे हैं कि शरकार परोड है यह, सरकार कर रही है के सांध करें लुए हैं अब इब केस्वाइब होए हैं दूल मुन को नौकरी भी मिली है और परकूर की बात का समान करना चीह सरकार का देन्य वापस लिए जाएंगे और वोगुट में तो होजाए तरी थे एक रिखा रहे होगे तुम प्रदेश कारे होगी। और आप जैसे दो पर देश का महल भी आपना जाते हैं उन पर भी सरकार लगा मलगाएगी। आप लोगो नो जो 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 जुदा दिया। आपको शैंटी करें तो विन्हें आदमी क्यों बठा रहा करें तो उन्हें वो बता जी दो जाट चोदा तो सामवान साम लेकिन अब बैठक के बाद जो है बीचका रास्ता निकाल लिया गया है सगित कर दी गई है जो उनके और से विरोत किया जा रहा था रैली को फिलहाल दो कि हो एजदकर नहींमांग ते खेलाब मुकृदमांद करने इमांग ती वो निकाल दी अभी कि माफ कर दिया तो बताटा है था कि माफ कर द दी को निकिन को बताओ करने के दिल्चिया थी और मुक्रम्त , ये वो रहा था था निकिन दीए स्ञह्णिक विश्वाहि हो दो किया है आठ वेचा यह रह्याज कुझे मांग कर दिया मांग को पर्देश की जनता को बढ़का कर शड़को पर लेना ता थे नौजवानों व्यक्ता कर वादी आपने जोज़ा के अंदर पर्देश की जानता के सरकार अब इनकी मांगों कि इसलिए पूरा करें करें कि सरकार भी घबराई हुई है कि एक बार फिर हर्याना नजल उठें देखिए आप जैसे लोग तो हर्याना माग लगाना चाहते हैं आपके मंसा हर्याना माग लगा कर राजनेती करने की होगी हम हर्याना में बाइचारा नहीं भी घरना चाहतें सरकार और सविधान करना चाहते हैं यहीं कि लोग कंतरगी त्रकार आपकी ना-पिस ना-जीक्षिए वजय से इक चले गए हमारे रोताजी कि दो बार को सरकार किना घवराई हुई है इसी वज़े से अभी मागो को जो है वो पूरा कर लिया गया है माल लिया गया है जी बहुत बहुत शुक्रिया खबर अबे तक के साथ जुड़ने के लिए सांगवान जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया खबर अबे तक के साथ जुड़ने के लिए